दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे हेनरिक इब्सन का एक बहुत ही कमाल का ड्रामा जिसका नाम है Hedda Gabler. इसको लिखा था 1889 से 1890 के बीच में जर्मनी में हेनरिक इब्सन ने। चार एक्ट का ये ड्रामा है, मैं ढंग से इसकी समरी डिस्कस करूँगा डिटेल से कि आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए शुरू करते हैं आज के हमारी वीडियो, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
ये कहानी शुरू होती है सितंबर के महीने से। सुबह का वक्त था। नॉर्वे, जो कि यूरोप का एक देश है, वहाँ एक बहुत बड़ा सा बंगला था दोस्तों। ये एक विला है और इस विले का, इस बंगले का नाम है टेस्मन्स विला। इस विला में एक बहुत बड़ी सी तस्वीर टंगी हुई है जनरल गैबलर की, जो एक बहुत पहुँचे हुए मिलिट्री मैन थे। सोफ़ा के पीछे अभी टंगे हुए हैं वो। अब इस घर की एक्चुअल मालकिन जो है वो है मिस टेस्मन, जो इस घर में रहती रही हैं, लेकिन इनका स्वभाव बहुत ही अच्छा है कि इन्होंने ये विला अपने नेफ्यू को गिफ्ट दे दिया। वो आती है इस घर में और उनके पीछे पीछे उनकी नौकरानी बर्टी भी आती है। वो इन मैडम के पीछे पीछे फूलों का गुलदस्ता अंदर लेकर आई है। मिस टेस्मन के भतीजे का नाम है यॉर्गन टेस्मन। मैं इसको मिस्टर टेस्मन कहकर बुलाऊंगा। इस आदमी की अभी अभी शादी हुई है Hedda Gabler नाम की एक लड़की से। कैरेक्टर्स को ध्यान में रखना, कहानी समझ में आती जाएगी। अभी अभी दोनों husband wife, newly married couple, honeymoon के लिए बाहर गया था। अभी अभी वो देर रात लौट कर आए हैं, तो आंटी बोली रेस्ट करने दो दोनों को, परेशान करना ठीक नहीं है अभी। इस औरत ने अपनी ये मेड है बर्टी, ये इसको इतना चाहती है दोस्तों, एकदम फैमिली मेंबर की तरह रखती है। ये भी इस हेडा को दे दी। इस मेड को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा कि इतनी अच्छी मालकिन को छोड़ना, और सबसे ज़्यादा तो इसे ये नई मालकिन Hedda Gabler जो है इसके बारे में डर लग रहा है सोच सोच के कि ये कैसी औरत है। अब मिस टेस्मन बोलती है कि हाँ मैं समझती हूँ, लेकिन हेडा अब है भी तो मिस्टर गैबलर की बेटी ना, मिलिट्री जनरल थे, अब थोड़ा तो स्पेशल ट्रीटमेंट बनता ही है, डिजर्व करती है वो। ये मेड क्या बोलती है कि मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि बाबा हेडा जैसी लड़की से शादी करेंगे। तो बचपन से इसकी आंटी ने इस टेस्मन को पाला है और अब ये डॉक्टर बनने वाला है, मतलब इसके नाम के आगे डॉक्टर लगने वाला है, प्रोफेसरशिप कर रहा है ये। मिस टेस्मन बोलती है कि काश आज मेरा भाई जिंदा होता तो देख पाता कि उसके बेटे ने क्या कर लिया है। उम्मीद कर रहा हूँ आपको कहानी समझ में आ रही है। यहाँ पर इस मेड और इस लेडी के बीच में बात हो रही है, तभी यहाँ पर टेस्मन आ जाता है अपना खाली सूटकेस लेकर और एक चेयरफुल टोन में अपनी आंटी को ग्रीट करता है कि आंटी। टेस्मन अपनी आंटी को बताने लगा कि मैं तो हनीमून पर भी अपने साथ में सूटकेस में रिसर्च नोट लेके चला गया था, वहाँ मैंने अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं किया। अब इस बेचारे को कौन समझाए कि हनीमून टाइम वेस्ट करने के लिए ही होता है, लेकिन ये वहाँ पर भी अपनी रिसर्च पेपर को ले गया। तो इसकी आंटी दुखी होकर बोलती है कि बेटा वही हाल है, अगर उसे कुछ हो गया तो मैं अकेली रह जाऊंगी, मुझे तो डर लगता है कभी कभी। अब माहौल थोड़ा इमोशनल हो रहा था तो आंटी ने खुद ही टोन चेंज करते हुए बोला कि छोड़ो ये सब बातें, तुम बताओ, तुम अब शादीशुदा आदमी हो गए हो, हेडा अब तुम्हारी बीवी है जिसे न जाने कितने ही चाहने वाले हैं, बहुत खर्चा हो गया होगा ना तुम्हारे हनीमून पर। तो टेस्मैन बोला कि हाँ आंटी, खर्चा तो हो गया, लेकिन मैंने अपने फेलोशिप के पैसों से सब मैनेज कर लिया, उसकी आप चिंता मत करो। अच्छा, बहुत बढ़िया, अब तुम्हें तुम्हारा ये नया घर कैसा लगा ये बताओ भाई। वो बोला कि बहुत अच्छा है आंटी, लेकिन इसमें दो कमरे अभी भी खाली हैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इनका क्या करूं। तो वो बोली कि ये तब काम आएंगे जब तुम्हारे बच्चे हो जाएंगे। लेकिन वो टॉपिक को चेंज करता हुआ बोला कि आंटी मैं यहाँ पर अपनी किताबें रखूँगा। दोस्तों इस टेस्मैन की आंटी जिसके लिए काफ़ी कुछ करती है, जैसे ये आंटी और इसकी रीना आंटी जिसकी तबीयत बहुत ख़राब है, जिसका हालचाल इसने पूछा था, वो भी काफ़ी कुछ इसके लिए करती है। आखिर ये बोलता है अपनी आंटी से, आप लोग कब मेरे लिए ये सब करना बंद करोगे? तो उसकी आंटी बोलती है कि बेटा करने दे, ज़िंदगी में यही तो एक सुख है कि तुझे सुखी देख सके। अब दोस्तों मैं एक छोटा सा रेफरेंस दूंगा, इस टेस्मैन का एक राइवल है इसकी प्रोफेसरशिप में जिसका नाम है लवबर्ग। ढंग से अगर मैंने प्रोनाउंस नहीं किया हो तो सॉरी, इसमें नाम कुछ ऐसे ही हैं, आपको नोट करते हुए चलना चाहिए। लवबर्ग जो इसी की तरह हिस्ट्री में प्रोफेसरशिप कर रहा है, उसने अभी-अभी एक नई बुक, बुक पब्लिश की है जो बहुत ही फेमस हो गई है। ये दोनों आंटी और इसका भतीजा दोनों आपस में बातें कर ही रहे थे लवबर्ग की, तभी यहाँ पर हेडा आ गई अपना बढ़िया सा मॉर्निंग गाउन पहनकर और चिढ़कर बोली, खिंचकर बोली, मैं इस मेड को बिल्कुल अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती। इसने बरामदे का दरवाज़ा खोल दिया और अपनी गंदी सी टोपी यहाँ पर रख दी, सनलाइट अंदर आ रही है। आंटी बोली मैं बंद कर देती हूँ। हेडा बोली अरे आप मत करिए, और अपने पति को बोलती है कि आप क्या कर रहे हो खड़े खड़े, क्या देख रहे हो? दोस्तों ये हेडा जिस टोपी की बात कर रही है ना, ये टोपी इन आंटी की है, लेकिन हेडा बोल देती है कि मेड की टोपी अपनी गंदी सी यहाँ पर रख दे। आंटी ने अभी अभी नई टोपी खरीदी ताकि हेडा को बुरा ना लगे कि आंटी गंदी सी टोपी पहनती है। फिर भी ये बोलती है कि इस टोपी को यहाँ पर ही रख दिया। हेडा ने आंटी को बोला कि आप बैठिए ना, आप खड़ी क्यों हैं? ये बोलती है कि नहीं नहीं मुझे निकलना है। और जाते जाते हेडा के माथे पर उन्होंने किस किया। हेडा को बड़ा इरिटेटिंग सा लगा, वो पीछे हट गई। इसके बाद टेस्मैन अपनी आंटी को बाहर छोड़ने चला जाता है। वापस आकर हेडा से बोलता है चिढ़कर कि आंटी से थोड़ा पोलाइटली बिहेव किया करो, क्योंकि तुम भी इसी फैमिली का हिस्सा हो। तो हेडा यहाँ पर क्या बोलती है दोस्तों, नोट कर लेना इसकी lines. I am not at all sure, नहीं मैं नहीं हूँ, यानी वो अब भी अपने आप को अपने बाप की बेटी मानती है। दरअसल दोस्तों हेडा को इसके फादर ने अपनी बेटी की तरह नहीं बल्कि एक लड़के की तरह बड़ा किया है, इसकी हर फरमाइश पूरी की है। जैसे ये अपने बाप के घर में रहती थी ना, वैसा ही माहौल, सेम टू सेम माहौल इसे अपने पति के घर में भी चाहिए। और इसकी डिमांड्स पूरी करते करते बेचारा ये खुद ही मर ना जाए, कभी कभी तो मुझे लगता है। हालांकि हनीमून पर अपनी पढ़ाई लिखाई के दौरान इसे इतना तो टाइम मिल ही गया कि ये अपनी वाइफ को, इस हेडा को प्रेग्नेंट कर सके। लेकिन हेडा को बड़ी चिढ़ होती है जब इससे कोई कहता है कि तुम प्रेग्नेंट हो गई।
सबको पता चल गया कि ये प्रेग्नेंट हो गई, तो इसे चिढ़ हो रही है इस बात पर। तो इसे अपनी शादी के फैसले पर भी थोड़ा अफसोस होने लगा कि कैसे बोरिंग आदमी से मैंने शादी कर ली, आगे की लाइफ बहुत उबाऊ होने वाली है। अब इस कहानी में नए नए कैरेक्टर्स की एंट्री होती है दोस्तों। एक कैरेक्टर है मिसेस थिया। ये लेडी मिसेस थिया कभी Hedda Gabler की स्कूलमेट थी, मतलब स्कूल में साथ में पढ़ती थी। अब ये यहाँ पर आई है लवबर्ग को ढूंढती हुई। लवबर्ग मैंने आपको बताया था कि एक प्रोफेसरशिप कर रहा है, साथ में इसका राइवल है। इसको डर है इस बात का कि लवबर्ग को शराब पीने की कभी बहुत गंदी लत थी, कभी, है ना, की वजह से उसे ये जगह, उसे ये सिटी छोड़नी पड़ी थी। लेकिन अब अगर फिर से उसने शराब पीना शुरू कर दिया, बड़ी मुश्किल से उसकी ये आदत छूटी है शराब पीने की, इस सिटी में वो वापस आया है, अगर उसे वापस से शराब पीने की गंदी लत लग गई तो वापस सब कुछ बना बनाया बिगड़ जाएगा। इसलिए यहाँ पर ये थिया आई है। अब आप ये पूछोगे ये थिया कौन है? दोस्तों मैं थोड़ा लवबर्ग के कैरेक्टर के बारे में पहले आपको बता देता हूँ। लवबर्ग का कैरेक्टर हेडा से कुछ कम नहीं है, एकदम ill adapted to modern life. Ibsen बोलते हैं कि इस आदमी की चाह ये है कि ये दुनिया के फ्यूचर को बता सके, मतलब दुनिया का फ्यूचर बताकर ये दुनिया को कंट्रोल करना चाहता है। हिस्टोरियन है, आगे की हिस्ट्री लिखने की कोशिश कर रहा है, ह्यूमन सिविलाइजेशन के बारे में बताने की कोशिश कर रहा है कि आगे दुनिया कैसी होगी। इसने मैन्युस्क्रिप्ट भी लिख दी, तो ये सब लिखकर ये फ्यूचर कंट्रोल करना चाहता है, लेकिन सच ये है कि ये खुद को तक कंट्रोल नहीं कर सकता। Henrik Ibsen ऐसा बोलते हैं। कमाल की बात बताता हूँ, कभी हेडा के साथ में इस आदमी के रिलेशंस थे, रिलेशंस थे लेकिन शायद फिजिकल रिलेशन नहीं थे, शादी से पहले थे। हेडा ने खुद इस आदमी से ब्रेकअप कर लिया था, लेकिन अब ये लवबर्ग इसके हस्बैंड का राइवल बनकर इसकी लाइफ में आ गया है। ठीक है, उसे ढूंढती हुई आई है थिया। मैं थोड़ा बताता हूँ थिया के कैरेक्टर के बारे में। थिया उस लवबर्ग की हेल्पमेट थी, उसके काम में उसका हाथ बटाती थी। लेकिन दोस्तों इसका कभी लेडी थिया का भी कभी टेस्मैन के साथ में रिलेशन था। तो ये लवबर्ग को कैसे जानती है? लवबर्ग जब ये सिटी छोड़कर चला गया था तो इस थिया और इसके हस्बैंड ने उस लवबर्ग को काम दिया था बच्चों को पढ़ाने का। तब उसी दौरान ये लवबर्ग की हेल्पमेट बन गई और शायद उसके काम में हाथ हाथ बटाती बटाती लवबर्ग से इसको प्यार हो गया, इतना कि ये अपनी बॉडी और सोल दोनों इस लवबर्ग को दे चुकी है और इसका पीछा करती करती इस सिटी में आ गई अपने हस्बैंड से परमिशन लिए बिना। एडा को जब ये सब पता चला कि ये लेडी कैसे यहाँ पर आई है, तो ये हस्बैंड अपने हस्बैंड से बोलती है टेस्मैन से कि लवबर्ग को बुलवाओ। दोस्तों एक और कैरेक्टर की एंट्री करवाते हैं हम कहानी में। इस कहानी में एक और कैरेक्टर है जज ब्रैक, जो अक्सर इस टेस्मैन की फाइनेंशियल हेल्प करता रहता है, पैसों के मामले में हेल्प करता रहता है।
जज बैक बोलते हैं कि मुझे याद है हमें एक बैचलर पार्टी करनी है। तो ये जज बड़ा चालाक रेप्यूटेड इंसान है। दोस्तों मैं थोड़ा इसके बारे में बताता हूँ। ये एक सनकी 45 साल का बूढ़ा आदमी है, अधेड़ आदमी है, जिसने शादी नहीं की और अक्सर दूसरों के घर में आता जाता रहता है, खास करके इस घर में। दूसरों के मामलों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है इसका। इसने दो से तीन बार हेडा पर ट्राई मारने की कोशिश भी की है, लेकिन हेडा अपनी बाउंड्रीज जानती है और उन बाउंड्रीज के अंदर इसको तो कभी नहीं आने देगी। हालांकि इससे दोस्ती है हेडा की, बातचीत होती है, लेकिन बाउंड्रीज बना रखी है। ये अक्सर आकर टेस्मैन को सलाह देता रहता है और टेस्मैन को आकर बोलता है कि तुम्हें अपनी प्रोफेसरशिप लवबर्ग के साथ में करनी पड़ेगी। अब एक तो वैसे फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज है, ऊपर से ये आफत अलग कि उसके साथ में मुझे प्रोफेसरशिप करनी पड़ेगी। तो ये क्या करता है, अपनी वाइफ हेडा को बोलता है कि पैसा सेव करना शुरू कर दो, तुमको थोड़ा मतलब अपना लग्जूरियस लाइफस्टाइल को कंट्रोल करना पड़ेगा ताकि पैसों की डिफ़िकल्टीज ना हो। अब दोस्तों एक चीज़ मैंने आपको बताई नहीं है अभी तक, हेडा जो है ना, इसके पास में कुछ पिस्तौलें हैं जो इसके बाप से इसको विरासत में मिली है। इसका बाप मिलिट्री में था, मैंने आपको बताया था। उन बंदूकों को ये खिलौनों की तरह अपने साथ में रखती है, उन पिस्तौलों को। ये पिस्तौलें उसे याद दिलाती है कि ये कितनी पैसे वाली थी और अभी भी उन चीज़ों का ये एक्सपीरियंस लेती रहती है। जब भी ये पिस्तौल को पकड़ती है खुद को बड़ा फ्री फील करती है, एम्पावर्ड फील करती है। अब दोस्तों एक दोपहर जब टेस्मैन घर पर नहीं था, जज यहाँ पर आता है इस घर में। हेडा पीछे से घर पर मौजूद थी। वो क्या करती है, जैसे ही अंदर घुसता है ना घर में, पिस्तौल से खेल रही थी, जज की तरफ मजाक मजाक में फायर करना शुरू कर दिया। वो शॉक हो गया, डर गया कि मारेगी क्या। आखिर जब हेडा का मजाक खत्म हो गया तो ये दोनों ड्राइंग रूम में बैठे, बैठकर बात करने लगे। हेडा ने जज को उस टोपी वाले इंसिडेंट के बारे में बताया जो आंटी आई थी ना। ये बोलती है कि मैं जानती थी वो आंटी की टोपी थी, लेकिन मैंने उनका मजाक उड़ाने के लिए एक तरीके से उनको बुली करने के इरादे से नाटक किया था कि ये गंदी टोपी लाकर रख देती है मीड। ये जज को बता रही है। मैंने आपको बताया कि जज के साथ में इसकी दोस्ती है, लेकिन ये अपनी बाउंड्रीज जानती है। जज से इसकी दोस्ती है तो ये जज से अपना दुख जाहिर करती है कि कितनी बोरिंग लाइफ हो गई है मेरी। अब दोस्तों ध्यान रखना, हेडा भले ही कितना भी जज के सामने अपना ऐसा रोना रोए, लेकिन ये जज को कभी देगी नहीं अपना दिल, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कभी नहीं बनाएगी। टेस्मैन आता है दोस्तों और लवबर्ग भी आता है उसके पीछे पीछे। ये लवबर्ग आते ही अपनी नई पब्लिश्ड बुक का रोना रोने लगता है कि मैंने तो एक नई बुक पब्लिश करवाई है, और बोलता है कि मैं अभी एक नई किताब पर काम कर रहा हूँ, फ्यूचर में सिविलाइजेशन कैसी होगी।
ये देखो मेरी मैन्युस्क्रिप्ट, ये मैन्युस्क्रिप्ट नहीं है, मेरा बच्चा है बच्चा, ऐसे कर कर बोलता है ये लवबर्ग। और लवबर्ग बोलता है कि मैं टेस्मैन के साथ में अपनी प्रोफेसरशिप को कंप्लीट नहीं करूंगा। इससे टेस्मैन को बड़ी राहत मिली कि कम से कम इस बात से शांति मिल गई कि पैसों का लोड तो नहीं आएगा, कम से कम अच्छा है ये मेरे साथ में ना करे अपनी प्रोफेसरशिप। इस जज ने लवबर्ग को भी अपनी बैचलर्स पार्टी के लिए इनवाइट किया, लेकिन दोस्तों बैचलर पार्टी का मतलब है शराब होना, लेकिन लवबर्ग ने तो कसम खा रखी है शराब मेरी कमज़ोरी है, इसलिए इसने इरादा कर लिया है कि ऐसी बर्बाद करने वाली चीज़ को कभी हाथ नहीं लगाऊंगा। अब एक रूम में टेस्मैन और जज बैठकर शराब पी रहे थे, स्मोकिंग कर रहे थे, और लवबर्ग हेडा के साथ में बाहर बैठा बातें कर रहा था। हेडा और लवबर्ग याद कर रहे थे अपने पुराने दिनों को, जब हेडा ने अपने रिलेशनशिप तोड़ दी थी इस लवबर्ग के साथ में। उस टाइम पर ये पिस्तौल से इस लवबर्ग को मारने भी वाली थी, लेकिन एंड मोमेंट इसने नहीं मारा। लवबर्ग बोला कि तुम एक नंबर की कावड़ हो, तुम्हें डर लगता था कि अगर तुमने मुझसे फिजिकल रिलेशन बनाए तो दुनिया को पता चल जाएगा और तुमने मुझसे अपना रिलेशन तोड़ दिया है ना। तभी यहाँ पर थिया भी आ जाती है दोस्तों इन दोनों के पास, और लवबर्ग उसकी तारीफ करने लगता है, कहता है कि ये बहुत ब्यूटीफुल लेडी है, देखो इस लेडी की हिम्मत देखो कि ये तो अपनी पति से परमिशन लिए बिना भी मेरे पीछे पीछे आ गई, इसे कहते हैं हिम्मत। अब देखो दोस्तों, हेडा भले ही कितनी भी मर्दाना हो, कैसे भी इसके बाप ने इसको पाला हो, लेकिन जेलसी तो एक औरत को वरदान होती है। हेडा को थोड़ी जेलसी होती है थिया से। ये लवबर्ग को एनकरेज करने लगी कि यार तुम कैसे आदमी हो, शराब नहीं पीते, धिक्कार है तुम पर, क्या सोचेंगे लोग कि तुम शराब नहीं पीते, कैसे आदमी हो। लेकिन दोस्तों ये कुछ भी बोल ले, लवबर्ग ने कसम खाई है कि इस बर्बादी की जड़ को हाथ नहीं लगाएगा। लेकिन जैसे तैसे उकसा के हेडा ने कैसे ना कैसे कोशिश करके इसको दो पैग पिलाई दिए। अब शराबी ने जब दो पैग यानी शराब को मुंह लगा लिया तो ये बोला मैं भी चलूंगा बैचलर पार्टी में। यह जानती थी कि अगर ये बैचलर्स पार्टी में गया तो इसका मतलब ये शराब पिएगा और शराब पी के बिल्कुल एकदम, लेकिन ये रुकने वाला था क्या, ये सुनने वाला था? ये बोला मैं जा रहा हूँ, रात को दस बजे से पहले पहले लौट आऊँगा। अब थिया को तो उस रात नींद नहीं आए, हेडा बर्बादी करके आराम से सो गई थी। अब एक आदमी बोल दे, शराब पीने वाला आदमी बोल दे खास करके दस बजे आ जाऊंगा रात को, और वो आ जाए, कमाल हो जाएगा, चमत्कार हो जाएगा। वो आए नहीं, कोई भी नहीं आया उन तीनों में से। टाइम तो निकलता जा रहा था। रिया पैनिक हो गई थी कि इतनी रात हो गई, लौट के कोई भी नहीं आया। इतने में टेस्मैन आता है दोस्तों, गुस्से में आता है। हेडा ने पूछा कैसी गई पार्टी? बोला कि उस लवबर्ग ने कमाल की मैन्युस्क्रिप्ट लिखी है जिसे वो अपना बच्चा बताता रहता है, दारूबाज कहीं का। उसे ये भी होश नहीं है कि अपनी मैन्युस्क्रिप्ट को कैसे संभाल के रखना है। गटर में मिली उसकी मैन्युस्क्रिप्ट मुझे। टेस्मैन अपनी बीवी को यानी हेडा को उसकी मैन्युस्क्रिप्ट दिखाता है, कहता है ये रही, मुझे इसे उसे वापस करना होगा। तभी अचानक इसके पास में एक खबर आती है कि इसकी वो आंटी थी ना रीना, उसका आखिरी टाइम आ गया है, वो मरने वाली है। वो तुरंत निकला और जाता जाता उस मैन्युस्क्रिप्ट को दे गया अपनी बीवी को संभालने के लिए कि इसको संभाल कर रखो। हेडा और वो मैन्युस्क्रिप्ट उसके हाथ में वहाँ पर अकेले थे, तभी यहाँ पर जज आया दोस्तों भागता हुआ। जज आकर बोलता है कि उस पार्टी में लर्बर्ग ने हंगामा कर दिया है कि उसकी कोई चीज़ चोरी हो गई है और उसने लड़ाई झगड़े कर दिए, उसको पुलिस पकड़ कर ले गई। जज बस इतना बताने आया था हैडा को कि लर्बर्ग को अंदर मत घुसने देना और वो वहाँ से चला जाता है। अब थोड़ी देर का टाइम गुजरता है और हैडा को कुछ आवाज़ें सुनाई देती है हॉल से। हैडा जब जाकर देखती है तो देखती है कि ये लर्बर्ग था। लर्बर्ग नीचे लेट जाता है और रोने लगता है, बहुत बुरी तरीके से रोने लगता है। कहता है कि मैंने अपनी मैन्युस्क्रिप्ट को फाड़ दिया, टुकड़ों टुकड़ों में फाड़ दिया और बहा दिया। अब दोस्तों थिया, जिसने इसके साथ में मेहनत की थी उस मैन्युस्क्रिप्ट को तैयार करने में, वो उस पर चिल्लाने लगती है कि लर्बर्ग तुमने शराब के नशे में ये क्या कर दिया, तुमने एक बच्चे को मार दिया। दरअसल दोस्तों ये अपना बच्चा मानता था उस मैन्युस्क्रिप्ट को, तो थिया गुस्से में वहां से चली जाती है। अब हेडा और ये लर्बर्ग दोनों अकेले होते हैं। लर्बर्ग हेडा से बोलता है कि मेरी ज़िंदगी होपलेस है। वो अपनी पूरी बात को उसके सामने कन्फेस करता है, कहता है कि सच तो मैंने बताया नहीं, दरअसल मेरी मैन्युस्क्रिप्ट चोरी हो गई, मैं अपने आप को मार डालना चाहता हूँ, मैं इस दुनिया में नहीं रहना चाहता। तो ऐसे में आप क्या सोचते हो कि हेडा क्या कहेगी? वो उसको रोकेगी? नहीं, वो उसे बोलती है कि मार लो ना, फिर देरी किस बात की है, यहाँ से निकल जाओ और दोबारा लौट के मत आना मेरे घर में, और एक मिनट ये पिस्तौल भी लेकर जाओ। वो अपने फादर की एक पिस्तौल देती है उसे और कहती है कि आराम से सुसाइड करो ना, जाओ यहाँ से। लगभग वो पिस्तौल लेकर वहां से चला जाता है। जैसे ही वो जाता है तो हेडा उस मैन्युस्क्रिप्ट को बाहर निकालती है जो उसका पति उसे देकर गया था बुक शेल्फ से। निकाल के वो आग में उस मैन्युस्क्रिप्ट को जला देती है। अब दोस्तों उसी शाम उस आंटी रीना की डेथ हो जाती है। टेस्मैन वापस आता है। अब बिल्कुल वो टूटा हुआ सा था अपनी आंटी की डेथ की वजह से, लेकिन उसके दिमाग में अभी भी एक ख्याल तो था कि लर्बर्ग की मैन्युस्क्रिप्ट उसे वापस कर रही है। तो हेडा उसे बोलती है कि मैंने वो मैन्युस्क्रिप्ट जला दी, गुस्से में जला दी, तुम्हारे लिए जला दी। टेस्मैन ने जब ये सुना तो वो शॉक हो गया। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, ऐसे मोमेंट पर वो कैसा रिएक्ट करे, वो खुश होए, डाउट में रहे या फिर वो क्या करे, उसे समझ में नहीं आ रहा था। तभी वहां पर थिया आती है दोस्तों, वो बोलती है कि लर्बर्ग ने अपने आप को गोली मार ली है, वो हॉस्पिटल में है, पता नहीं उसने अपनी छाती में खुद को गोली मारी। अब दोस्तों हेडा को इस बात का कोई गिल्ट नहीं था, गिल्ट था तो टेस्मैन को। वो सोच रहा था वो मैन्युस्क्रिप्ट उस ऑथर का नाम अमर बना सकती थी, लेकिन वो मैन्युस्क्रिप्ट इस दुनिया से चली गई। थिया बोलती है कि वो मैन्युस्क्रिप्ट लर्बर्ग ने मुझे डेडिकेट की थी। और यहीं पर ऑन the spot Tesman और थिया दोनों डिसाइड करते हैं कि हम टीम बनाकर वापस लर्बर्ग के उस वर्क को जमा करेंगे, वापस से तैयार करेंगे और लवबर्ग का नाम अमर करेंगे। तभी दोस्तों जज यहाँ पर आता है और हेडा से बोलता है, मैं आपको बताया था ये आदमी अपॉर्चुनिस्ट है और एक भी मौका छोड़ेगा नहीं हेडा को ब्लैकमेल करने का। ये बोलता है कि लवबर्ग तो मर चुका, लेकिन उसकी मौत इंटेंशनल सुसाइड नहीं लगती है। उसने अपने आप को छाती में गोली नहीं मारी थी, बल्कि पेट में गोली मारी थी। और जज बोलता है कि मुझे अच्छे से पता है कि वो तुम्हारी पिस्तौल लेकर गया था। और जज उसे एक ऑप्शन देता है कि अगर तुम चाहती हो कि किसी को पता ना चले कि वो पिस्तौल तुम्हारी थी तो मैं अपनी ज़ुबान बंद रख सकता हूँ, लेकिन बदले में मैं कुछ लूँगा। अब दोस्तों आप सोचो कि हेडा क्या करेगी। उसने अपने हस्बैंड से प्यार दिखाने के लिए उस मैन्युस्क्रिप्ट को सदा के लिए जला दिया, लेकिन ये आदमी आकर उसे ब्लैकमेल कर रहा था। अब उसका हस्बैंड उस मैन्युस्क्रिप्ट को फिर से तैयार करने के लिए थिया के साथ में लग जाएगा, लेकिन इसका क्या होगा? इसे तो ये आदमी अब ब्लैकमेल कर रहा था। लेकिन मैंने आपको बताया था इसके बाप ने इसे झुकना, किसी आदमी से दबना कभी सिखाया नहीं था। ये चुपचाप अपने रूम में जाती है और पियानो बजाने लगती है। बहुत ज़ोर ज़ोर से ये पियानो बजाने लगती है, एक वाइल्ड ट्यून बजाने लगती है और एंड में ये खुद को शूट कर लेती है, खुद को मार लेती है। और हेडा की मौत के साथ ही ये कहानी खत्म होती है दोस्तों।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये ड्रामा समझ में आया होगा दोस्तों। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।